2023 में आपको टू व्हीलर मार्केट में कुछ नए बड़े बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं, साथ में आपको कुछ नई टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी और इससे जब आप आने वाले समय में अपने लिए एक नया प्रोडक्ट खरीदेंगे टू व्हीलर मार्केट में तो आपको पहले से ज़्यादा बेहतर प्रोडक्ट मिल जाएंगे। तो आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ काम की नई न्यूज़ देने वाला हूँ, जिससे आपको सुनने में भी अच्छा लगे और जब आप आने वाले समय में कुछ खरीदारी करें तो आपका फ़ायदा भी हो सके। सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ देना चाहूँगा होंडा की तरफ से। आने वाली तेईस जनवरी को हो सकता है होंडा कंपनी अपना एक नया स्कूटर लॉन्च करे, नया प्रोडक्ट आप समझ सकते हैं, जो कि एच स्मार्ट होगा। अब ये पहले से ज़्यादा स्मार्ट होगा। अब एच स्मार्ट का मतलब ये लगाया जा सकता है, इस समय जो लोग सोच रहे हैं कि ये हाइब्रिड हो सकता है। अब हाइब्रिड का मतलब हमारे यहाँ ये सोचते हैं कि वो बैटरी से भी चलेगा और पेट्रोल से भी चलेगा, लेकिन नहीं दोस्तों, इसमें ऐसा हो भी सकता है और नहीं हो सकता। अब जैसे आपने यामाहा में हाइब्रिड टेक्नोलॉजी देखी है, जैसे वो रीजनरेट करता है पावर को बैटरी के थ्रू, उसके बाद आपको पावर एक्स्ट्रा मिल जाती है तो थोड़ी सी आपको माइलेज ज़्यादा मिल जाती है। वैसा ही कुछ सिस्टम ये जैसे होंडा कंपनी भी ला सकती है, या भाई होंडा है उसका उसकी अपनी सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, वो सारी चीज़ें खुद बनाते हैं, तो हो सकता है वो बैटरी और पेट्रोल से चलने वाला स्कूटर ले आएँ, लेकिन आने वाले समय में इसके बारे में पता चल पाएगा। और भाई इसके अलावा भी कुछ बेहतरीन न्यूज़ है, जैसे जो ऑटो एक्सपो लगा हुआ है दिल्ली में, मेरे पास भी इनविटेशन आया हुआ था, लेकिन फिलहाल बहुत ठंडी पड़ रही है तो मैं नहीं गया हूँ। लेकिन वहाँ पर कुछ नए प्रोडक्ट आपको देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि आने वाले समय में आपको सेल्फ बैलेंसिंग वाले स्कूटर देखने को मिल सकते हैं, जो सेल्फ ही बैलेंस कर लेंगे अपने आप को, मतलब गिरने का खतरा बहुत कम रहेगा। आप सेल्फ बैलेंसिंग का मतलब ये नहीं मेरे भाई कि आप कहीं ये सोचो कि आप जैसे घर पे ही रहोगे और वो अपने आप जैसे पार्किंग से निकल के आएगा और उसके बाद आपसे चल आप उसको चलाते हुए चले जाओगे, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा बैलेंस उसको बेहतर बनाया जाएगा। और हमारे इंडिया में आप खुद सोचो कि जैसे जब बाइकों में सेल्फ स्टार्ट दिया जाता है तो लिखना पड़ता है कि ये भाई ये सेल्फ स्टार्ट है, आई थ्री एस टेक्नोलॉजी है, मतलब सभी टेक्नोलॉजी को लिखना पड़ता है जिससे कंपनियां बता सकें कि हमने इतना बड़ा काम किया है। तो सोचो अभी हमारे यहाँ सेल्फ स्टार्ट के बारे में लिखा जाता है तो सेल्फ बैलेंसिंग कितनी बड़ी बात हो जाएगी हमारे यहाँ। तो फिलहाल ऐसे स्कूटर भी आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकते हैं। साथ में और जैसे हीरो और हार्ले डेविडसन के जो दोनों का जॉइंट वेंचर है उसमें आपको नए प्रोडक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो आने वाले समय में आपको कुछ काम के प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा 2023 में आपको नई खबर ये आई कि भाई एथर में एक नया कलर आ गया है और साथ में कुछ इन्होंने वारंटी अपने स्कूटर की बढ़ा दी है। अब जैसे अपने जैसे पाँच साल या साठ हज़ार किलोमीटर कर दी है, अनलिमिटेड किलोमीटर कर दी है, तो वहाँ पर इनके बैटरी के प्लान को, इनकी वारंटी के प्लान को आपको जाकर समझना होगा इनकी वेबसाइट पर। उसके बाद आप देखेंगे कि आपको और भी ज़्यादा जैसे पहले से ज़्यादा बेहतरीन सारी चीज़ें होती जा रही हैं। और जैसे हीरो का जो बिडा स्कूटर आया है उसके भी और ज़्यादा आउटलेट खोले जा रहे हैं जिससे आप अपने लिए एक इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीद पाएँ। तो ऐसे बहुत सारी न्यूज़ आ रही हैं, जिसमें खास करके जैसे होंडा की जो ये न्यूज़ आई है, जो ये एच स्मार्ट टेक्नोलॉजी लेकर आ रहे हैं, जो कि ये मुझे लगता है कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होगा। तो आने वाले समय में आप लोगों को पता चल जाएगा।
और बाकी ऑटो एक्सपो में कुछ नई नई टेक्नोलॉजियां आपको देखने को मिलेंगी जो आने वाले 2024 और 25 तक आएंगी, लेकिन 2023 में भी आपको कुछ देखने को मिल जाएंगी। तो ऐसे ही बने रहें, ऐसी खबरों के लिए बने रहें हमारे इस चैनल के साथ। और जैसे ही मेरे पास कोई अपडेट आती है दोस्तों, मैं आप लोगों को बहुत जल्द बताने वाला हूँ। और बहुत से लोग कह रहे हैं कि भाई पल्सर एन वन ट्वेंटी फाइव कब आएगी, तो भाई अभी उसकी मेरे पास कोई कन्फर्म न्यूज़ नहीं है। जैसे ही कोई कन्फर्म न्यूज़ आएगी तो मैं आप लोगों को उसके बारे में ज़रूर बताऊँगा। तो दोस्तों आप लोगों का क्या कहना है, जैसे ये जो प्रोडक्ट आ रहे हैं और ख़ास करके अब इस समय जैसे आपने देखा होगा टू व्हीलर मार्केट में बैटरी का, जैसे जो इलेक्ट्रिक स्कूटर का, इलेक्ट्रिक Bike का थोड़ा सा वर्चस्व अब बढ़ रहा है, लोग उनको भी खरीद रहे हैं। क्योंकि आपने देखा होगा पिछले कुछ समय से कि जैसे पेट्रोल Bike और स्कूटर में जैसे उनकी बिक्री में थोड़ा सा कमी आई है, क्योंकि लोगों का रुझान इलेक्ट्रिक स्कूटर की तरफ बढ़ रहा है। तो ऐसे क्या आपको क्या लगता है कि जैसे जो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी आ रही है ये कितनी कारगर होगी और आप इसके बारे में कितना और जानते हैं, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें। और आप अगर जैसे कोई भी Bike स्कूटर खरीदो, हाइब्रिड खरीदो, नया पुराना कुछ भी खरीदो, आप उस पर लगाएं हमारे प्रोडक्ट को, Bpm Moto Care के M two R plus premium polish को, M two R microfibre cloth को, M two R shampoo को, जिससे आपकी Bike और स्कूटर हमेशा चमकती रहे और लॉन्ग लाइफ चलती रहे। तो सबका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार ज़रूर जाकर चेक करें। ये मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजन पर मिल रहे हैं, आप वहाँ पर खरीद सकते हैं दोस्तों। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।